Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग नाइन न्यू Notification के बारे में बात करेंगे जो IGNOU के डिफरेंट Regional Centre की तरफ से रिलीज की गई है, जिसके बारे में आप लोग को जानना जरूरी है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। तो हम लोग एक एक करके जो न्यू Notification रिलीज की गई उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले IGNOU की तरफ से एक Circular जारी किया गया था 24 अप्रैल को, जिसमें बताया गया था कि कोविड 19 के सिचुएशन को देखते हुए सभी Regional Centre, evaluation centre, school offices 28 अप्रैल तक बंद रहेंगे। आज 28 अप्रैल है, आज तक खत्म हो जाने वाला था, लेकिन आज फिर से एक New Circular जारी किया गया एसईडी डिपार्टमेंट की तरफ से। यहाँ पे रजिस्ट्रार वीवी नेगी का आप लोग साइन देख सकते हो। इस Circular में बताया गया है कि सभी Regional Centre, सभी इवैल्यूएशन सेंटर और ऑफिसेस स्कूल 3 मई तक बंद रखे जाएंगे। पहले 28 अप्रैल तक रखा गया था, उसको अभी बढ़ा के 3 मई तक कर दिया गया है। यानी कि आप लोग अगर स्टडी मटेरियल लेने जाना चाहते हो Regional Centre से तो वो भी अभी आप नहीं ले पाओगे। सब्जेक्ट चेंज अगर करवाना चाहते हो उसके लिए अगर Regional Centre विजिट करना चाहते हो तो भी अभी आप नहीं कर पाओगे। इसलिए मैंने कुछ दिन पहले जब सब्जेक्ट चेंज अलाउ किया जा रहा था तो मैंने बोला था कि जितना जल्दी हो सके सब्जेक्ट चेंज कर लो अगर आप करना चाहते हो तो, क्योंकि ये कब बंद हो जाता है पता नहीं चलता है। तो अभी तो फिलहाल 3 मई तक ओपन नहीं होगा और कब ये चीज नॉर्मलाइज होगा इसके बारे में तो कुछ बोल नहीं सकते, तो फिर अभी सब्जेक्ट चेंज अलाउ नहीं किया जाएगा। फिर भी देखते हैं जब ओपन होगा तब आप लोग ये सारा काम कर सकते हो जो भी Regional Centre में विजिट करके किया जाता है तो ठीक है। तो ये Circular IGNOU की तरफ से रिलीज किया गया, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, Pdf फाइल Telegram Channel पे अपलोड कर दिया गया है। हालांकि रजिस्ट्रार ने इससे पहले की नोटिस में यह भी बोला था the activities of the university will be carried out through work from home. ठीक है, तो जितने भी रिजल्ट का अपडेशन का काम चल रहा है या जितने भी स्टूडेंट क्वेरीज करते हैं आईग्राम के माध्यम से या जितने भी अदर मेल किए जाते हैं उन सब का रिप्लाई वर्क फ्रॉम होम से ही किया जा रहा है। और इससे पहले मैंने मंडे को आप लोग को कम्युनिटी पोस्ट के द्वारा एक इन्फॉर्मेशन भी दिया था कि रिजल्ट अपडेशन का काम ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। तो बहुत से स्टूडेंट ये भी बोले थे कि आपने दो दिन पहले बोला था और अभी तक रिजल्ट का अपडेट आया नहीं। तो देखो मैंने बोला था कि रिजल्ट अपडेशन का काम स्टार्ट हो गया है। तो होता यह है कि IGNOU का मेन वेबसाइट पे जो रिजल्ट अपडेट तो होता है लेकिन लाइव नहीं किया जाता है। जब एक certain amount of result update हो जाता है उसके बाद से पोर्टल को लाइव किया जाता है। तो इससे पहले आप लोग को पता होगा कि तेरह अप्रैल से तेरह अप्रैल के बाद से कोई भी रिजल्ट अपडेट हुआ नहीं है, क्योंकि चौदह अप्रैल को यूनिवर्सिटी में कोई काम हो नहीं रहा था, क्योंकि नेक्स्ट दिन कॉन्वोकेशन था, कॉन्वोकेशन के दिन भी कोई काम नहीं हुआ, और उसके बाद से फिर लॉकडाउन हो गया, उसके बाद से फिर सभी Regional Centre और इवैल्यूएशन सेंटर बंद हो गए। ठीक है, इसी वजह से वर्क हो नहीं पाया। तो अभी जब मंडे से स्टार्ट हुआ है तो अभी तो एक और दो दिन ही रिजल्ट अपडेट हुए हैं, तो ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट का रिजल्ट जब अपडेट हो जाएगा वेबसाइट पे तब जाके पोर्टल को लाइव किया जाएगा। और अभी आप लोग देख पा रहे होंगे कि इस सेशन में ज्यादातर जो भी रिजल्ट का अपडेट आया है वो या तो थर्सडे या तो फ्राइडे या सैटरडे को आया हुआ है। ठीक है, तो देखते हैं नेक्स्ट एक या दो दिन के अंदर डेफिनेटली रिजल्ट का अपडेट आ जाएगा जिसका भी रिजल्ट पेंडिंग है तो। ठीक है, अब हम लोग जो new Notification other other regional centre की तरफ से रिलीज की गई उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले Bijapur Regional Centre ने भी Assignment Submission करने के लिए फाइनली गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है और गूगल फॉर्म से ही Assignment Submission लिया जा रहा है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं बीजापुर Regional Centre से वो इस Notification को पढ़ सकते हैं। इसका Pdf फाइल मैंने Telegram Channel पे अपलोड कर दिया, क्योंकि पता नहीं अभी जो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं तो मोबाइल से ओपन ही नहीं हो रहा है। I don't know why, what is the reason behind this, लेकिन लैपटॉप से अगर आप ओपन करोगे तो हो जा रहा है, मोबाइल से क्रोम ब्राउजर से नहीं हो रहा है। तो बेहतर यही है कि आप लोग जो भी आ, मैं जो भी इंफॉर्मेशन देता हूं वीडियो में उसका Pdf फाइल मैं Telegram Channel पे अपलोड कर दूंगा, तो वहां से आप लोग डाउनलोड कर लेना। तो अभी के लिए जितना भी स्टूडेंट Bijapur Regional Centre से बिलोंग करते हैं वो इस Notification को डाउनलोड कर लेंगे। Master degree, bachelor degree, PG diploma, certificate programme सभी के लिए अलग अलग गूगल फॉर्म तैयार किया गया है और उसी के माध्यम से ही आपको अपना अपना असाइनमेंट सबमिट करना है। कुछ कुछ जरूरी गाइडलाइंस दिया गया उसको भी समझ लो। सबसे पहले जो आप लोग Pdf फाइल बनाओगे उसको जिप फॉर्मेट में कन्वर्ट करना होगा, उसके बाद से गूगल फॉर्म के माध्यम से सबमिट करना, ठीक है। डायरेक्ट Pdf फाइल मत सबमिट करना, पहले उसको जिप फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेना, उसके बाद से सबमिट करना। हालांकि जिप फॉर्मेट में कन्वर्ट करना कोई बहुत मुश्किल का बात नहीं है, जस्ट गूगल में आप लोग सर्च करोगे ना पीडीएफ टू जिप ऑनलाइन तो वहां से वेबसाइट आ जाएगा। बहुत सारे वेबसाइट है, आराम से आप लोग कर सकते हो। तो ऐसे जिप फॉर्मेट देख के डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। कोई दिक्कत हो तो मुझसे पूछ लेना। उसके बाद से जो इंपॉर्टेंट बात बोला गया है वो ये कि अगर आपने ऑलरेडी Study Centre पे हार्ड कॉपी के माध्यम से सबमिट कर दिया असाइनमेंट, तो फिर आपको इस लिंक से असाइनमेंट सबमिट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने असाइनमेंट अभी तक सबमिट नहीं किया है तभी आपको ये सभी गूगल फॉर्म के लिंक से असाइनमेंट सबमिट करने की जरूरत है। तीसरी बात यह कि सिर्फ Bijapur Regional Centre के ही स्टूडेंट इस गूगल फॉर्म के माध्यम से अपना असाइनमेंट सबमिट करेंगे, अदर Regional Centre वाले इस गूगल फॉर्म से मत सबमिट करना। हालांकि आप लोग को सुन के फनी लग रहा होगा कि ऐसा कौन करता है, लेकिन आप लोग को पता नहीं है कि एक एक महारथी भरे हुए हैं IGNOU में, मतलब ऐसे ऐसे स्टूडेंट भी हैं, पता नहीं उनका दिमाग में क्या चलता है कि अदर Regional Centre के स्टूडेंट है और दूसरा Regional Centre के वेबसाइट पे जाके वहां के गूगल फॉर्म से असाइनमेंट सबमिट कर देंगे। मतलब हद ही होता है कभी कभी। पिछले बार इतने स्टूडेंट ने ऐसा गलती किया था, कोई चंडीगढ़ का स्टूडेंट है दिल्ली वन में जाके सबमिट कर दिया, दिल्ली वन का है दिल्ली थ्री में जाके सबमिट कर दिया, ठीक है, बीजापुर का है और कोलकाता में जाके सबमिट कर दिया। तो ऐसे बहुत से स्टूडेंट है, ऐसी गलती मत करना। क्यों ऐसे कर रहे हो? सभी कोई बैचलर डिग्री मास्टर डिग्री कर रहे हो, लेकिन ऐसे भी गलती करते हैं स्टूडेंट, तो ऐसा मत करना, ठीक है। उसके बाद से ये भी बोला गया है कि जो आप लोग Pdf फाइल बनाते हो तो जो स्कैन करते हो वो सही से स्कैन करना ताकि वो रीडेबल हो, ताकि टीचर सही से चेक कर पाए, अदरवाइज फिर आपको आपका असाइनमेंट रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इस चीज का ध्यान रखना। और ये भी बोल दिया गया है कि जो आप लोग Pdf फाइल बनाते हो अल्टीमेटली में उसका सीक्वेंस जो होगा वो पहले असाइनमेंट का क्वेश्चन पेपर अटैच करोगे, ठीक है। जो कवर पेज आ, मैंने हमेशा आप लोग को बताया है, कवर पेज लगाना होगा जिसमें सभी आपका डिटेल रहता है, enrolment program code, subject code, ठीक है। उसके बाद से जो आपका असाइनमेंट होता है वो, तो इस सीक्वेंस से आप लोग को Pdf फाइल बनाना है, उसके बाद से सबमिट करना है। समझ में आ गया? Bijapur Regional Centre के स्टूडेंट ये चीज को देख लेंगे। उसके बाद से Vijaywada Regional Centre की तरफ से भी असाइनमेंट सबमिशन करनी करने के लिए गाइडलाइंस रिलीज कर दिया गया है। हालांकि जो उनका गूगल फॉर्म का लिंक बनाया गया था वो अभी वर्क नहीं कर रहा है, लेकिन कोई टेंशन की बात नहीं है, परसों से स्टार्ट हो जाएगा, वो काम करने लगेगा, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं Vijaywada Regional Centre से वो इस नोटिस को डाउनलोड कर लेंगे। Pdf फाइल Telegram Channel पे अपलोड कर दिया, इसमें भी सिंपल गाइडलाइंस दिया गया है, ज्यादा कोई अलग सा बात नहीं है। मैक्सिमम साइज हंड्रेड एमबी है और जो Pdf फाइल का नाम होगा वो होगा एनरोलमेंट नंबर अंडरस्कोर और उसके बाद से आपका सब्जेक्ट कोड, ठीक है। बाकी सब चीज सेम है जैसे सभी Study Centre में रहता है। उसके बाद से एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जितने भी स्टूडेंट ने अभी जनवरी 2021 सेशन में री रजिस्ट्रेशन करवाया था उनका सब्जेक्ट पोर्टल में अपडेट करना स्टार्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं वो जिन्होंने री रजिस्ट्रेशन कराया था या फ्रेश एडमिशन कराया था, सभी का Registration Details उनका पोर्टल में अपडेट कर दिया गया। तो अभी आप लोग चेक कर सकते हो, देखो आप लोग का अपडेट हुआ है या नहीं। यहाँ पे देख लो जनवरी 2021, यहाँ पे देखो जनवरी 2021, तो सभी स्टूडेंट का मैंने चेक किया, सभी का अपडेट कर दिया गया है, ठीक है। उसके बाद से कोलकाता Regional Centre की तरफ से एक नोटिस रिलीज कर दिया गया है कि 3 मई तक, अ, Regional Centre बंद रहेंगे, इसलिए कोई भी स्टूडेंट अभी स्टडी मटेरियल लेने के लिए, अ, कोलकाता Regional Centre विजिट ना करे, ठीक है। उसके बाद से जोरहाट Regional Centre की तरफ से एक इंपॉर्टेंट Notification रिलीज किया गया है। अ, जोरहाट Regional Centre में गवर्नमेंट की तरफ से 12 मई तक सभी school, colleges, university, coaching institute सब कुछ बंद कर दिया गया है। इन्हीं सभी चीजों को देखते हुए जोरहाट Regional Centre ने हर एक एक चीज की फैसिलिटी ऑनलाइन कर दी है और कोई भी अगर आपको डाउट होगा तो उसके लिए, उसके सपोर्ट के लिए अलग-अलग फोन नंबर जारी कर दिया गया है। तो जितने भी स्टूडेंट जोरहाट Regional Centre से बिलोंग करते हैं वो इस सभी फोन नंबर को नोट डाउन कर लेंगे। अगर आपका एडमिशन के रिलेटेड क्वेरीज है तो उसके लिए अलग नंबर दिया गया है और किससे आपको बात करना है उनका नाम भी दिया गया है, ठीक है। बुक्स रिलेटेड अगर इशू है तो उसके लिए अलग डिटेल दिया गया है। अ, लर्नर सपोर्ट सेंटर यानी कि Study Centre को लेकर कोई भी ऐसा डाउट है तो उसके लिए अलग सा, अ, सभी कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट असाइनमेंट रिलेटेड अगर कोई भी कॉन्टैक्ट, अ, कोई भी क्वेरीज है तो उसके लिए अलग सा कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, तो इसको आप लोग नोट डाउन कर सकते हो जितने भी स्टूडेंट जो जोरहाट Regional Centre से बिलोंग करते हैं। तो उसके बाद से त्रिवेंद्रम Regional Centre की तरफ से जितने भी स्टूडेंट ने, अ, जनवरी 2021 सेशन में न्यू एडमिशन लिया है इन सभी प्रोग्राम में उनके लिए अलग सा व्हाट्सएप ग्रुप तैयार कर दिया गया है। तो इन व्हाट्सएप ग्रुप को डेफिनेटली आप लोग ज्वाइन कर लेना जो भी स्टूडेंट त्रिवेंद्रम Regional Centre से बिलोंग करते हैं। अभी के लिए फिलहाल C F N, C N C C, C F L, C L I S, C D M, M C A, P G D C A, B C A program के लिए व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है। बाकी अदर, अ, प्रोग्राम के लिए भी जल्द से जल्द बनाया जाएगा। और बाकी, अ, जिन्होंने जुलाई 2020 सेशन में एडमिशन लिया था उनके लिए भी अलग-अलग प्रोग्राम के लिए अलग-अलग व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है। तो इन सबको आप लोग चेक कर लेना जो भी स्टूडेंट त्रिवेंद्रम Regional Centre से बिलोंग करते हैं, और जो भी आपका प्रोग्राम है उस हिसाब से आप, अ, लिंक के ऊपर क्लिक करके व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहीं पे सभी क्लासेस वगैरह का इंफॉर्मेशन दिया जाएगा, तो आप लोग ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और लास्टली में जितने भी स्टूडेंट ने इस बार एमसीए प्रोग्राम या पीजीडीसीए प्रोग्राम में एडमिशन लिया है उनका न्यू असाइनमेंट अपडेट कर दिया गया है, क्योंकि आप लोग को पता है कि इस बार एमसीए प्रोग्राम में बहुत बड़ा चेंजेस किया गया था। पहले 3 साल का कोर्स होता था एमसीए प्रोग्राम का IGNOU में, जो कि अभी रिड्यूस करके 2 साल कर दिया गया है। तो ये जो न्यू प्रोग्राम है एमसीए का या पीजीडीसीए का, उसके लिए असाइनमेंट वेबसाइट पे अपडेट कर दिया गया है। तो जो भी स्टूडेंट ने एमसीए या पीजीडीसीए में एडमिशन लिया है वो लोग असाइनमेंट डाउनलोड कर सकते हो और 31 मई तक अपना अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो। तो यही सब था इस वीडियो में। मैं आप लोग को ये सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता था जो कि IGNOU के तरफ से और IGNOU के डिफरेंट Regional Centre की तरफ से रिलीज किया गया था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं अवेलेबल हूँ, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, Twitter सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आप लोग को यहीं पे देखने को मिलेगी। So thank you so much for watching this video.
Have an awesome day. Thank you so much.